हमारे पूर्वज कौन है, यह बहस सदियों से चली आ रही है। वैज्ञानिक बताते हैं कि इंसानों के पूर्वज homoshepins थे, लेकिन वैज्ञानिकों को homoshepins जैसे ही जीव के kankal mile hai, जिन्हें neanderthal कहा गया है। जानिए मानवों से मिलती जुलती इस प्रजाति के बारे में। प्राचीन neanderthal मानव की खोपड़ी के अध्ययन के बाद वैज्ञानिकों ने पाया है कि वह प्रजाति इसलिए विलुप्त हो गई क्योंकि उनकी आंखें मौजूदा मनुष्यों की तुलना में बड़ी थीं। उनकी आंखें यूरोप की लंबी काली रातों में दूर तक देखने के लिए बनी थीं, लेकिन इन बड़ी आंखों की कीमत उन्हें उच्च स्तरीय विचार योग्य दिमाग को त्याग कर चुकानी पड़ी। दूसरी तरफ मनुष्यों की प्रजाति homoshepins के पास एक बेहतर और बड़ा दिमाग था, जिसकी मदद से उन्होंने गर्म कपड़े बनाए और बड़े समाज बनाए, जिसकी मदद से वो यूरोप के हिमयुग में बचे रह पाए। इस अध्ययन के बारे में royal society of B journal में प्रकाशित किया गया है। neanderthal homoshepins की कहानी। neanderthal एक मनुष्य से अत्यधिक मिलती जुलती प्रजाति थी जो यूरोप में करीब दो लाख पचास हजार साल पहले रहती थी। मनुष्य की हमारी प्रजाति और neanderthal यूरोप में एक समय पर रहे और इनके आपस में कुछ ताल्लुकात होने के सबूत भी मिलते हैं। करीब अट्ठाईस हजार साल पहले यह प्रजाति हिमयुग के कारण विलुप्त हो गई। शोधकर्ताओं का परंपरागत रूप से मानना रहा है कि neanderthal के पूर्वज अफ्रीका से आए थे और यूरोप की लंबी काली रातों और धुंधल दिनों में देखने के लिए उनके आंखें बड़ी होती गईं और दिमाग में जो हिस्सा दृष्टि को नियंत्रित करता है वह काफी बड़ा हो गया। शोधकर्ता यह भी मानते आए हैं कि इनके जो पूर्वज अफ्रीका में रह गए थे वो वहां रोशनी से लबरेज दिनों का आनंद उठाते रहे और उन्हें बड़ी आंखों की जरूरत नहीं पड़ी। अफ्रीका में रहने वाले यही मानव हमारे भी पूर्वज थे और उनका दिमाग विकसित होता गया और उसके बाद ही वो दुनिया में फैले। ऑक्सफोर्ड विश्वविद्यालय की आयलीना पियर्स ने इस परंपरागत मान्यता को जांचना चाहा और उन्होंने neanderthal की तेरह और homoshepins लोगों के बत्तीस खोपड़ियों को जांचा। सामाजिक नेटवर्क आयलीना पियर्स ने पाया कि neanderthal की आंखों के कोटक काफी बड़े थे, ऊपर से लेकर नीचे तक करीब छह मिलीमीटर लंबे। यूं तो यह लंबाई काफी बड़ी नहीं मालूम देती, लेकिन इसकी वजह से neanderthal दिख रहे दृश्यों का बेहतर आकलन कर पाते थे। आयलीना पियर्स ने बीबीसी को बताया, अपने दिमाग के दृश्य आधारित होने के कारण उनका शरीर पर काबू बेहतर रहा होगा। वो दिख रही चीजों को बेहतर ढंग से समझ पाते थे, लेकिन इसकी वजह से उनके दिमाग के वो हिस्से विकसित नहीं हो पाए जो बेहतर सोच देते हैं या सामाजिक संरचना करते हैं। लंदन के नेचुरल हिस्ट्री म्यूजियम में इसी तरह का शोध कर रहे professor Chris Stringer Ailina Pierce की बात की तस्दीक करते हैं। प्रोफेसर स्ट्रिंगर कहते हैं, हम ऐसा मान सकते हैं कि दिमाग के सोचने वाले हिस्सों के छोटे होने के कारण neanderthal सीमित रहे होंगे, साथ ही वो बड़े समूह नहीं बना पाए होंगे। क्या यह सब करने के लिए एक बड़ा दिमाग जरूरी है? पुरातात्विक सबूत। इस बात के पुरातात्विक सबूत मौजूद हैं कि neanderthal के साथ ही रह रहे homoshepins के पास सुइयां थीं जिनसे वो कपड़े सिल रहे थे। यह कपड़े गर्म होते थे।
जबकि neanderthal चीज़ों को महज लपेटते थे। प्रोफेसर स्ट्रिंग कहते हैं, इस तरह की छोटी छोटी चीज़ों की वजह से ही homoshepins बने रह गए। प्रोफेसर स्ट्रिंग का कहना है, अगर आप प्रतिक्रिया देने में, पड़ोसियों से मदद लेने में और जानकारी बांटने में महज कुछ प्रतिशत ही बेहतर हों तो यह आपके जीवन और मरण के लिए ये बहुत बड़ा फर्क पैदा कर देता है। हॉलीवुड की फिल्मों में neanderthal को पशुवत और क्रूर बताया जाता रहा है। इस अध्ययन से जुड़े डॉक्टर रॉबिन डनबार का कहना है, neanderthal इतना बुरे नहीं थे, बस वो homoshepins की जितना अक्लमंद नहीं थे। जो अंतर था बस वो हिमयुग में उनके खिलाफ गया। बंदरों पर किए गए शोध बताते हैं कि आंखों का आकार दिमाग में दिखाई दे चीजों के आकलन के लिए लगने वाले हिस्से के बराबर होता है। शोधकर्ता ऐसा मान रहे हैं कि यह बात neanderthal के मामले में भी यह बात सही होगी। ऐसे ही मजेदार साइंस की जानकारी के लिए लाइक और सब्सक्राइब करना ना भूलें।